आज का विषय बहुत बहुत अच्छा है। परमेश्वर ने मेरे मन में ये वचन डाले हैं और मैं आपको सच कह रहा हूं कि आज आप विश्वास के संग अगर इसको सुनेंगे, आज आपका जीवन बदलेगा, आपका प्रार्थना का जीवन बदलेगा। प्रार्थना कैसे करनी चाहिए, प्रार्थना करते समय हमें अपने मन को किस ओर रखना है। बहुत बार हमारे भाई बहन ये दर्शाते हैं और ये कहते हैं कि हमारी प्रार्थना में मन नहीं लगता है। हम जब भी प्रार्थना करने बैठते हैं हम कुछ और सोचते हैं, हमारा ध्यान कहीं और जाता है और हमारी प्रार्थना पूरी नहीं हो पाती है। कई लोग ऐसी अपनी समस्याओं को दिखाते हैं। Praise the Lord. लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि हमें कैसे प्रार्थना करनी है। Praise the Lord. हम किससे प्रार्थना कर रहे हैं? उस पिता परमेश्वर से। जैसे मैंने पिछली बार बताया था कि जब भी आप प्रार्थना करें तो उसके लिए सिंहासन तैयार करिए। आप अपने घर में जब किसी को बुलाते हैं तो अपना घर व्यवस्थित करते हैं ना कि यहाँ पर हमारा गेस्ट बैठेगा, ड्राइंग रूम वगैरह। आमीन। तो हम किसे बुला रहे हैं? अपने परमेश्वर को। आमीन। और विश्वास करिए, जब आप बुलाते हैं तो वो आता है। ये मत सोचिए कि वो आएगा कि नहीं आएगा। इसलिए जब आप प्रार्थना करें तो अपने कंफर्ट जोन से निकल जाएं। अगर आप सोते हैं जहां पर, उस रास्ते, उस बिस्तर को छोड़ दीजिए, उससे बाहर निकलिए। और अगर हो सके घर में तो प्रार्थना का एक स्थान बनाइए। ये स्थान प्रभु का है, ये स्थान प्रार्थना का है। घर छोटा है कोई बात नहीं, प्रेज़ द लॉर्ड, क्योंकि परमेश्वर ने आपको मंदिर बनाया है और वो चाहता है कि आपके अंदर आए, और आपके अंदर सिर्फ आए, आकर जाए नहीं, वो आपके अंदर आकर रहना चाहता है, बैठना चाहता है। आमीन। इसलिए उसने अपनी ज्योति आपके मंदिर में रखी है। आमीन। विश्वास करिए, प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो आज हम जानेंगे कि हमें किस तरीके से प्रार्थना करनी है और कैसे उसके करीब जाना है। हालेलुया। लूका का अगर हम पढ़ेंगे अध्याय लूका तेईस का उनतालीस से तिरतालीस के बीच में, मैं ये आपके लिए पढ़ता हूं, फिर उसके बाद हमारी बहन पढ़ेंगी। जो वहां लटकाए गए थे उनमें से एक अपराधी यह कहकर उसकी निंदा कर रहा था, क्या तू मसीह नहीं? अपने आप को और हमें बचा। ये देखिए, ये जो काम चल रहा है ये क्रूस पर है, क्रूस पर है। हालेलुया।
और क्रूस पर यीशु मसीह भी लटके हुए हैं और उनके बाजू दाएं बाएं दो चोर हैं। Praise the Lord. और ये चोर देखिए बात कर रहे हैं, दो चोर हैं, एक बाएं हैं और एक दाएं हैं। एक ने यीशु को समझ लिया और एक नहीं समझ पाया। हालेलुया। ध्यान दीजिए, इन लोग, इन चोरों के वार्तालाप को ध्यान दीजिए, ये जो कह रहे हैं उसको ध्यान दीजिए। इसमें कहीं ना कहीं आप अपने आप को पाएंगे, कहीं ना कहीं आपको दिखेगा आईना और आप अपने आप को देखेंगे कि यार ये कहीं मैं तो नहीं हूं। हालेलुया। वहां पर क्या कहता है, जो वहां लटकाए गए थे उनमें से एक अपराधी यह कहकर उसकी निंदा कर रहा था। किसकी? यीशु मसीह की। क्या तू मसीह नहीं? अपने आप को और हमें बचा। पर दूसरे ने उसे डांट कर कहा, क्या तू परमेश्वर से भी नहीं डरता? तू भी तो इसी निर्णय के अंतर्गत दंड पा रहा है। हालेलुया, आमीन। दूसरे चोर ने क्या कहा कि क्या तू परमेश्वर से नहीं डरता? क्या मांगा उसने? उसने कहा कि अगर तू मसीह है तो मुझे भी बचा और खुद भी बच। आपके लिए सही था ये कि इसने कोई गलत तो नहीं मांगा कि अगर तू मसीह है, आप क्या मांगते हैं? तू मसीह है, मेरे जेब में पैसा डाल। तू मसीह है, मुझे नौकरी दे। तू मसीह है, मेरा धंधा ठीक कर। तू मसीह है, मुझे बच्चे दे। तू मसीह है, मेरी जरूरतों को पूरा कर। यही मांगते हैं ना आप लोग। लेकिन दूसरा चोर क्या कहता है कि क्या तू परमेश्वर से नहीं डरता? आमीन। हेलो, ध्यान दीजिए। इसका मतलब अगर आप जान गए हैं कि वो मसीह है और उससे आप वो चीजें मांगते हैं जिनका अस्तित्व कुछ नहीं है। आपको पता है, आप जो कुछ भी परमेश्वर से मांगते हैं ना, उसका अस्तित्व कुछ पलों का होता है। और मैं आपको बताऊं, आप जो भी दुनियावी चीज परमेश्वर से, यीशु से मांगते हैं ना, जैसे ही वो आपको मिल जाती है ना, उसका अस्तित्व खत्म हो जाता है, उसका अट्रैक्शन खत्म हो जाता है आपको। होता है कि नहीं होता है? आमीन। लड़की से प्यार करते हैं आप, प्रार्थना की कि मुझे ये लड़की मिल जाए, ये लड़की मिल जाए, ये लड़की मिल जाए, और जैसी लड़की मिल जाती है, दो चार महीने के बाद लड़ाई शुरू हो जाती है।
कार मिल जाए, कार मिल जाए, कार मिल जाए, जैसी कार मिल जाती है और आप उस कार में बैठते हैं और आपको लगता है नहीं यार वो दूसरी कार अच्छी थी, मेरी कार में ये नहीं है, उसकी कार में ये है। यानी कि जो आप मांगते हैं उससे आप सेटिस्फाई होते ही नहीं है। इसलिए यीशु, इसलिए वो कहता है कि तू परमेश्वर से नहीं डरता। आप यीशु को जानिए कि वो क्या दे सकता है, वो क्यों धरती पर आया है, उसने क्यों आपको चुना है। Praise the Lord. Hello, उसने क्यों आपको चुना है? और यहां पर दूसरा क्या कहता है कि दूसरे ने उसे डांट कर कहा, क्या तू परमेश्वर से भी नहीं डरता? तू भी तो इसी निर्णय के अंतर्गत दंड पा रहा है। और वास्तव में हमारे साथ तो न्याय हुआ है, क्योंकि हम तो अपनी करनी का उचित फल भोग रहे हैं, परंतु इस मनुष्य ने कोई अपराध नहीं किया। तब उसने कहा, हे यीशु, अब दूसरे चोर ने यीशु से कहा, हे यीशु, जब तू अपने राज्य में आए तो मुझे स्मरण करना, मुझे याद करना। उसने उससे कहा कि मैं तुझसे कहता हूं कि आज ही तू मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा। Praise the Lord. दूसरे चोर ने क्या कहा? आमीन। पहले चोर ने कहा कि भैया मेरा ख्याल रख, मुझे उतार दे, मुझे भी उतार और खुद भी उतर। और दूसरा चोर क्या कहता है कि जब भी तू अपने राज्य में आए तो मुझे याद करना। ऐसा क्या काम किया इसे जो यीशु से याद करेगा? आप किसी को कब याद करते हैं? जब वो कोई भलाई करता है आपके साथ, बिन मांगे आपकी हेल्प करता है, आपको प्यास होते हैं, प्यासे होते हैं तो आपको पानी पिलाता है, आपको रोटी खिलाता है, तभी आप उसे याद करते हैं ना। हेलो, ऐसा क्या काम किया इस चोर ने जो कह रहा है यीशु मसीह मुझे याद रखना जब तू अपने राज्य में आए। और यीशु क्या कहता है कि मैं तुझसे सच सच कहता हूं, आज शाम को तू मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा। आमीन। क्या काम किया उसने चोर ने? उसने उसको पहचान लिया, उसने यीशु को पहचान लिया। क्या आप यीशु को पहचान कर कलीसिया में आए हैं? जिस दिन आप उसे पहचान लेंगे, क्या किया था चोर ने? चोर ने बपतिस्मा लिया, चोर ने बपतिस्मा लिया, चोर को अन्य भाषा आती है, उसने अभी तक पश्चाताप किया, वो चर्च में गया, उसने दान दशांश किया, कुछ नहीं दिया, उसने सिर्फ उसे पहचान लिया।
आमीन। आप प्रार्थना करने से पहले उसे पहचानते हैं? आमीन। दूसरा चोर कह सकता था कि प्रभु यीशु मैं तुझे जान गया हूं। हो सकता था उसके पड़ोसी, हो सकता था उसकी मां, उसकी बीवी, उसके बच्चे नीचे खड़े हों और वो कहे कि यीशु दया कर, मुझे तो फांसी होने वाली है, मैं तो मर रहा हूं, इन पर दया कर, मेरे बच्चों को बचा ले, मेरी बीवी को सांत्वना दे, इनको नौकरी दिलवा दे। कह सकता था ना। उसने उसको पहचान लिया कि मुझे यीशु से क्या मांगना चाहिए। आमीन। हमें सबसे जरूरी है यह जानना कि हम क्या मांगे, हम क्या मांगे। अरे ये तो उसका वादा है, तू क्या खाएगा, तू क्या पहनेगा, तू क्या पिएगा, इसकी चिंता मत कर, ये तो मैं तुझे ऐसे ही दे दूंगा। मत्ती छह का इकतीस कहता है ना कि तू क्या खाएगा, तू क्या पिएगा, तू कहां क्या पहनेगा, उसकी चिंता मत कर, मैं तुझे यूं ही दे दूंगा, तू मेरे राज्य की खोज कर। आमीन। हेलो, आप जिसके लिए परेशान है ना, आप जिसके लिए सुबह से शाम तक तो जद्दोजहद करते हैं, पसीना बहाते हैं, उसका वादा तो परमेश्वर ने यूं ही कर दिया है। हालेलुया। भजन संहिता में वचन कहता है कि मैं अपने प्रियों को नींद यूं ही दे देता हूं। आमीन। यूं ही दे देता हूं। जो उससे प्यार करते हैं ना, उन्हें नींद की गोली खाने की जरूरत नहीं है। वो बिस्तर पे जाते हैं, अद्भुत नींद आती है। कितने को रात को अद्भुत नींद आती है बिना? आमीन। मुझे बिस्तर पर जाकर कुछ करवटें नहीं लेनी पड़ती, जाने से पहले उसका धन्यवाद देता हूं और समर्पित करता हूं और लेटता हूं, कब नींद आती पता ही नहीं। आमीन। Praise the Lord. उसका वचन है कि वो अपने प्यार करने वालों को यूं ही नींद दे देता है। आमीन। चोर ने उसे पहचान लिया। आमीन। कैसे पहचाना? कि इससे पहले उसने क्या कहा? जब सारे सैनिक उसका ठट्टा उड़ा रहे थे, मजाक कर रहे थे, अरे अगर तू परमेश्वर का पुत्र है तो नीचे उतार के दिखा, तू तो कह रहा था कि मंदिर को ढाकर तीन दिन में बना देगा, उसके मुंह पर थूक रहे थे लोग, उसको भाला घोंप रहे थे, लेकिन उसने क्या कहा? पिता परमेश्वर ये नहीं जानते क्या कर रहे हैं, इन्हें क्षमा कर। क्या कर? इन्हें क्षमा कर। उस चोर ने क्या देखा? उस परमेश्वर के स्वभाव को देखा, उस परमेश्वर के सामर्थ्य को देखा। आमीन। आप क्यों नहीं उसे पहचान पाते हैं? आप चर्च में आते हैं, आप Bible पढ़ते हैं, आप यीशु मसीह के धर्मी हैं, लेकिन फिर भी आप उसको पहचान नहीं पाते। क्यों? क्योंकि आपके अंदर उसका स्वभाव नहीं है। आपके अंदर उसका स्वभाव होना चाहिए, आपके अंदर एक तड़प होनी चाहिए। अगर कोई बीमार है तो आपके अंदर एक तड़प होनी चाहिए, चाहे आप उसको कुछ नहीं दे सकते लेकिन उसके लिए प्रार्थना तो कर सकते हैं। Praise the Lord. वो तड़प कहां से आती है? परमेश्वर के प्रेम से। वो कौन कैसे मिलता है? जब परमेश्वर आपके अंदर होता है, जब परमेश्वर आपको आप पहचानते हैं। आमीन। वो चोर प्रभु को पहचान गया था कि ये यीशु है, ये है सर्वशक्तिमान, इसका राज्य कोई दूसरा है, ये राज्य नहीं है। आमीन, हालेलुया। जब चोर ने उसे पहचाना, परमेश्वर ने उसकी बुद्धि खोली। आपको पता है, जब आप उसको पहचान लेंगे ना, तो परमेश्वर आपकी बुद्धि खोलेगा कि आपको क्या मांगना चाहिए, आपको कैसे मांगना चाहिए, आपको कैसे बात करनी चाहिए, आपको कैसे प्रार्थना करनी चाहिए। जब आप उसको पहचान लेंगे। जैसे ही चोर ने पहचाना ये स्वर्ग का अधिकारी है, ये अपने राज्य में आने वाला है। जैसे ही उसने पहचाना, परमेश्वर ने बुद्धि खोली और उसने मांगा कि तब तू जब अपने राज्य में आना तो मुझे याद रखना। Praise the Lord. Hello, परमेश्वर की इच्छा क्या है? परमेश्वर की इच्छा है कि आप सबको वो स्वर्ग लेकर जाए, आप सबको। Praise the Lord. पहला यूहन्ना एक का नौ पढ़िए। पहला यूहन्ना एक का नौ सब कुछ चाहता है, लेकिन हम लोग समझते नहीं है। वो चाहता है कि मेरे बच्चे जिसको मैंने चुना है, जिसके लिए मैंने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया है, उसने क्या यूं ही बलिदान दे दिया अपने इकलौते पुत्र का आपके लिए कि आप यूं ही संसार में रहकर फिर पाप करते रहे?
यीशु मसीह इसलिए मरा आपके लिए कि आपको छुड़ा कर वो चर्च में लाया और फिर चर्च से आप संसार में जाएंगे। Praise the Lord. वो आपके लिए मरा है। आप उस पर उसको समझिए। क्यों नहीं पहचान पा रहे हैं? क्योंकि आप उसके मरने को नहीं जान पा रहे हैं। आमीन। वो आपके लिए मरा है। उसको आपने उस, उसने आपको पुत्र दिया एक। आमीन। अब जिम्मेदारी किसकी है पुत्र को बढ़ाने की? जब आपको दिया है। 127 का 3, भजन संहिता 127 का 3 क्या है? भजन संहिता 127 का 3, बच्चे यहोवा की ओर से दिए हुए दान हैं। Praise the Lord. Hello, परमेश्वर ने आपके, आपको उद्धार क्यों दिया है? ताकि आप उसके अनुसार चलें। देखें, लड़के यहोवा के दिए हुए भाग हैं, गर्भ का फल उसकी ओर से प्रतिफल है।
यहोवा के दिए हुए भाग है।
किसकी ओर से प्रतिफल है? आमीन। आपने नहीं दिया, आपने नहीं जन्मा है अपने बच्चे को, परमेश्वर ने आपको दिया है। वो प्रतिफल परमेश्वर की ओर से है। आमीन। इसलिए आपको उसको संभालना है। कैसे संभालेंगे? कैसे बच्चों का पालन पोषण आप करते हैं? आप समझते हैं मैंने पैदा किया, मैंने और मेरी बीवी ने पैदा किया, इसलिए आप कहते हैं देखो मुझ जैसा है, ये नाक मेरी तरह है, ये होंठ मेरे जैसे हैं, अरे देख ये रंग तेरी तरह है, आइए ये चाचा ये आपकी तरह भी दिख रहा है, अरे मामा, अरे दादा आइए आइए, दादा पूरे आप कॉलोनी को निकाल आते, अरे ये आपकी तरह है, ये आपकी तरह है, उंगली आपकी तरह है, होंठ आपके तरह है, नाक आपकी तरह है, अरे आपका कुछ भी नहीं है, वो परमेश्वर की तरह है। जिस दिन आपके अंदर ये स्वभाव आएगा, जिसकी जिस दिन आपके अंदर आप ये समझ जाएंगे कि ये हमारा, हमें दान दिया गया है, है उसी का। जिस दिन आप उसके कान में यीशु डालेंगे, जिस दिन उसे बताएंगे कि तेरी मां तेरा पिता यहोवा है, तेरी मां तेरा पिता मैं नहीं हूं, परमेश्वर है, यीशु है, उस दिन आप देखिए उसके अंदरूनी मनुष्यत्व को आप मजबूत करेंगे। और जब यीशु का नाम सुनते सुनते वो बड़ा होगा और घर से बाहर जाएगा तो आपको डरने की जरूरत नहीं होगी कि मेरा बच्चा कहाँ जा रहा है। जैसे 12 साल की एज में जब यीशु मसीह मंदिर में थे तो माँ बाप डर गए थे, मरियम और यूसुफ। लेकिन उसने क्या कहा कि मैं कहाँ जाऊंगा? अपने पिता के घर में। आमीन। हेलो, आपके बच्चे क्यों बिगड़ते हैं? क्यों बीमार पड़ते हैं? क्यों कमजोर हैं? क्योंकि आप उसे अपनी औलाद समझ के पालते हो। आप अपने बच्चों को उसकी औलाद समझ कर पालिए। ये परमेश्वर की औलाद अमानत मेरे पास है। आपका बच्चा परमेश्वर की अमानत है आपके पास, उसने जो आपको दिया है, इसलिए उसे बताइए कि तू परमेश्वर का है। आमीन। मूसा को तीन महीने तक, तीन साल तक कैसे योकोबेद ने संभाल कर रखा? वो उसको बताती थी कि तेरा पिता परमेश्वर है, यहोवा है, तेरी मां यहोवा है। आमीन। आप करके देखिए, डालिए अपने बेटे के मन में, बच्चे के मन में उसका नाम, देखिए जब वो बड़ा होगा उसकी बुद्धि क्या काम करेगी। स्वर्गदूत उसकी सेवा करेंगे। आप नहीं जानते वचन की शक्ति, आप नहीं जानते यीशु के नाम में क्या शक्ति है। Praise the Lord, hallelujah. तो यहां पर वो क्या कहता है, उसने उसको पहचान लिया। जैसे उसने कहा कि जब तू अपने राज्य में आए तो मुझे स्मरण करना, मुझे याद करना। आमीन। और यीशु मसीह ने क्या बताया? ये दुनिया कह रही थी कि यीशु का राज्य नहीं है, अरे ये कोई बहरूपिया है। पूछ रहे थे तू कौन है? तू बहरूपिया है, तू झूठा है, तू जो कहता है वो होता नहीं है। यीशु ने बताया आज शाम को तू मेरे साथ स्वर्गलोक होगा। आमीन। कौन बुलाता है अपने घर? कौन गारंटी, गारंटी दे, दे, दे सकता है स्वर्ग की?
आपके घर के घर में आने की दावत आप गारंटी के संग दे सकते हैं? इसका मतलब आप अपने घर के मालिक हैं। हेलो, घर का मालिक ही गारंटी दे सकता है ना कि आज शाम को तू मेरे साथ घर में जाएगा। आमीन। उन्होंने बता दिया दुनिया को यीशु मसीह ने कि मैं ही स्वर्ग का अधिकारी हूं, मुझे किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। Praise the Lord. मुझे पूछने की जरूरत नहीं है, तू आज मेरे साथ स्वर्ग लोक में होगा। उठाओ मम्मी को। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। क्योंकि उसने उसको पहचान लिया था। आमीन। Bible कहती है, वचन कहता है, प्रभु कहता है कि उसको पहचानिए। जब तक आप नहीं पहचानते हैं आप सही मांग नहीं कर सकते, आप सही प्रार्थना नहीं कर सकते। Praise the Lord, hallelujah. उसको पहचानिए। एक और शख्स से मैं आपको मिलवाऊंगा, बरतिमाई, एक अंधा जो एक भिखारी था। हालेलुया। पढ़िए बेटा, मरकुस का दसवां अध्याय अच्छी तरीके से पढ़िए, 46 से 52 तक। मरकुस, मरकुस का दसवां। ये बरतिमाई अंधा यरीहो में रहता था, यरीहो शहर। अब देखिए यरीहो शहर आपको पता है कि बिल्कुल बंधा हुआ था। अन्य जातियां जो अशुद्ध जातियां हैं वो वहां रहती थी। और किस तरीके से जब यहोशू के समय में आप तीसरा और चौथा अध्याय पढ़ेंगे यहोशू का, तो उसमें पता चलेगा कि किस, किस तरीके से यहोशू ने परमेश्वर का नाम लेकर, उसकी महिमा कर कर, उसकी स्तुति करके, उसकी आराधना कर कर उस दीवार को गिरा दिया था। हालेलुया। वहीं पर यरीहो में ये लोग रहते थे। Praise the Lord. पढ़िए बेटा।
वे यरीहो में आए और जब वो और उसके चेले और एक बड़ी भीड़ यरीहो से निकलती थी, तब तिमाई का पुत्र बरतिमाई, एक अंधा भिखारी, सड़क के किनारे बैठा था।
हाँ,
वो ये सुनकर ये यीशु नासरी है, पुकार पुकार कर कहने लगा, हे दाऊद की संतान यीशु, मुझ पर दया कर। बहुतों ने उसे डांटा कि चुप रहे, पर वो और, और भी पुकारने लगा, हे दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर। तब यीशु ने ठहर कर कहा, उसे बुलाओ। और लोगों ने उस अंधे को बुलाकर उससे कहा, ढाढ़स बांध, उठ, वो तुझे बुलाता है। वो अपना कपड़ा पहनकर शीघ्र उठा और
फेंक कर, पहन कर नहीं, फेंक कर।
वो अपना कपड़ा फेंक कर शीघ्र उठा और यीशु के पास आया। इस पर यीशु ने उससे कहा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? अंधे ने उससे कहा, हे रब्बी, ये ही ये कि मैं देखने लगूं। यीशु ने उससे कहा, चला जा, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा कर दिया है।
आमीन, हालेलुया। यहां पर कौन है? एक भिखारी है। आज आप भिखारी से बहुत कुछ सीखेंगे।
आप भिखारी को देते हैं ना, भिखारी के पास से जाएंगे, वो मांगेगा दे दे कुछ, दे दे कुछ। आज भिखारी आपको देने आया है। आज ये बरतिमाई का अंधा आपको देने आया है। Praise the Lord. ये बताने आया है कि आपको मांगना कैसे चाहिए, ये बताने आया है कि आपको क्या मांगना चाहिए। Hello, praise the Lord. आप किससे मिलने के लिए आए यहां पर? कौन है जिससे मिलने आए यहां पर आप? अरे जोर से बोलिए, अरे जोर से बोलिए, अरे जोर से बोलिए। आमीन। वो कौन है? स्वर्ग का अधिकारी है। हालेलुया। वो सर्वशक्तिमान है, उससे मिलने आए हैं आप। Praise the Lord. तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए आप मिलने किससे आए हैं। हालेलुया। वो यीशु है कौन? हालेलुया। ये भिखारी जान गया था, भिखारी जान गया था। और वचन में लिखा हुआ है कि जब वो, वो अपने चेलों, चेलों और एक विशाल भीड़ के साथ यरीहो से बाहर जा रहा था, यानी कि इससे पहले वो एक मीटिंग करने के लिए यरीहो आया होगा और वहां से बहुत से लोग उसके पीछे चले गए। बहुत से चिन्ह चमत्कार यीशु मसीह ने दिखाए होंगे, बहुत से लोगों का उद्धार हुआ होगा और बहुत से लोग उसके पीछे यरीहो से बाहर जा रहे हैं। हालेलुया। तो बरतिमाई नाम का एक अंधा बैठा हुआ था। जब उसने सुना कि ये नासरत निवासी यीशु है तो पुकार कर कहने लगा, आमीन। हेलो हेलो, आज आप सीखिए कि आपको कैसे मांगना है। जब आप यीशु मसीह को पाएं, जब आप यीशु मसीह को देखें, जब आप यीशु मसीह का नाम अपने मन में लाएं, तो आपको मांगना कैसे है। वो पुकार कर मांगने लगा, वो जोर से मांगने लगा, वो सच्चाई के संग मांगने लगा। क्या आपकी प्रार्थना में सच्चाई है? आप कभी-कभी वो चीज मांगना चाहते हैं जो आप दूसरों को बताना नहीं चाहते। आप पास्टर के पास आते हैं, पास्टर मुझे ये चाहिए, ये ये ऐसा चाहिए, छुपा कर मांगते हैं आप। आप चाहते हैं कि मेरी प्रॉब्लम किसी और को पता ना लगे, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम उसके साथ तो ईमानदारी बरतिए। हेलो, प्रेज the Lord. उसने जब देखा कि यीशु मसीह वहां से जा रहा था तो वो पुकार कर कहने लगा, हे दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर। क्या कहा? आइए हम एक साथ बोले, हे दाऊद की संतान मुझ पर दया कर, हे दाऊद की संतान मुझ पर दया कर। एक साथ एक बार और, हे दाऊद की संतान मुझ पर दया कर। दोबारा, हे दाऊद की संतान मुझ पर दया कर। आमीन, हालेलुया।
कितने विश्वास करते हैं कि आने वाले दिनों में आप परमेश्वर का करिश्मा देखेंगे अपने घरों में। आज आपने मांगा है परमेश्वर से। हालेलुया। आज आपने परमेश्वर से कहा है, आमीन। आज आज आपने उसको पुकारा है, आज आपने उसके नाम को पुकारा है। Praise the Lord, hallelujah. हे दाऊद की संतान, इन पर दया कर। आमीन। हो रे वाला हिंदो रे मामंदोशी किलारिया। हालेलुया। करिश्मा देखना चाहते हैं अपने जीवन में आप? पुकारिए उसको सामने, बिना डरे बिना झिझके उसका नाम लीजिए। आमीन। आप पिता से मांग रहे हैं, कोई दीवार आपके बीच में नहीं है। प्रेस डर के मत मांगिए, सकुचा कर मत मांगिए, झिझक कर मत मांगिए, खुले और से मांगिए। आमीन। और विश्वास करिए जो आप मांगेंगे वो आपको देगा। Praise the Lord, hallelujah. आपके पड़ोस में कोई नहीं जानता यीशु मसीह को, चिल्लाइए और बोलिए यीशु मसीह मुझ पर दया कर। आमीन। परमेश्वर उनको देता है जो सच्चाई से प्रार्थना करते हैं, ईमानदारी से प्रार्थना करते हैं। हालेलुया। बोलिए, चिल्लाइए, घुटने पे आइए, रोइए, वो आपकी सुनेगा और वो आपसे बात करना चाहेगा। आपको पता है परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है। परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है। क्यों नहीं आपकी सुनता है? क्योंकि आपका कनेक्शन सही नहीं है। हेलो, कभी-कभी आपके इलाके में लाइट चली जाती है, जाती है लाइट? आप क्या तय करते हैं? कंफर्म कैसे करते हैं लाइट चले गई? आप दूसरे घर में जाके देखते हैं दूसरे घर में लाइट है कि नहीं है। अरे पप्पू के घर में लाइट है कि नहीं है? अरे टिप्पू के घर में लाइट है कि नहीं है? हाँ, उनके उनके भी लाइट नहीं है। ओके, संतुष्टि हो जाती है। <laughs> उनके घर में भी लाइट नहीं है, उनके घर में लाइट है और मेरे घर में नहीं है। हैं? अगर उनके घर में है और मेरे घर में नहीं है तो क्या प्रॉब्लम है? मेरा कनेक्शन लूज है। क्या है?
कनेक्शन लूज है। देने वाला तो है, देने वाले ने, एमसीडी ने, गवर्नमेंट ने लाइट तो दी है। अब आपके घर में लाइट क्यों नहीं आ रही है? क्योंकि आपका कनेक्शन लूज है। तो आप क्या कहेंगे? उस पर दोष लगाएंगे आप एमसीडी वाले पर? नहीं, आप इलेक्ट्रिशियन को बुलाएंगे और क्या कराएंगे? अपना, अपना जो कनेक्शन है उसको ठीक कराएंगे। हेलो, कनेक्शन सही करिए। हेलो, आपकी आवाज क्यों नहीं जा रही है? क्योंकि आपका कनेक्शन लूज है। क्यों प्रार्थनाएं आपकी सुनी नहीं जा रही हैं? क्योंकि आपका कनेक्शन लूज है। मैं कई बार आप फोन चार्ज करते हैं, फोन चार्ज करते हैं कि नहीं? चार्ज कर दिया आपने फोन, फिर देखा पंद्रह मिनट के बाद, आदत है ना फोन को हर पंद्रह मिनट दो मिनट में देखने की आदत है। हम अपने बच्चे को ना देखें लेकिन फोन को देखना जरूरी है। और दस मिनट के बाद देखा फोन, अरे ये चार्ज ही नहीं हो रहा है, अरे क्या हो गया, सब कुछ भूल गए, फोन चार्ज नहीं हो रहा है, अरे आज क्या किया मैंने, फोन चार्ज नहीं हो रहा है। और देखा वहां तो कनेक्शन लूज है। क्या लूज है? कनेक्शन लूज है। अपना कनेक्शन सही करिए, कनेक्शन सही करिए। अगर आपका कनेक्शन सही है तो आपके घर में रोशनी है। अगर आपका कनेक्शन सही है तो आपके घर में ज्योति है। अगर आपका कनेक्शन सही है तो परमेश्वर आपके साथ दिखता है। हालेलुया। इब्राहिम को परमेश्वर ने परीक्षा में डाला कि अपने इकलौते पुत्र को बलिदान कर। डाला। इससे बड़ी परीक्षा किसी की हो सकती है? आमीन। सारे चांसेस थे कि उसका कनेक्शन लूज हो जाए, सारे चांसेस थे। अरे मैं अपने बेटे को मारने जा रहा हूं, इकलौता बेटा जो सौ साल के बाद मिला है मुझे। Praise the Lord. Hello, मैं अपने बेटे को मारने जा रहा हूं। चांसेस थे कि उसका कनेक्शन भूल, भूल गया भाई, फोन, फोन चार्ज करना भूल गया, लाइट जलाना भूल गया, उसका कनेक्शन लूज हो सकता है, लेकिन उसने अपना कनेक्शन बना के रखा। इब्राहिम ने अपना कनेक्शन परमेश्वर के संग बना के रखा, चाहे वो परीक्षा में था, चाहे वो कैसे भी था। और जैसे ही वो उसका इकलौता पुत्र इसहाक वेदी पर बैठा हुआ था और उसने चाकू उठाया, परमेश्वर ने कहा रुक जा, क्या कहा? परमेश्वर ने कहा। क्या सामने आया परमेश्वर? क्या सामने खड़ा था? आवाज। अगर सुनिए, अगर सोचिए कि इब्राहिम आवाज ना सुन पाता, अगर इब्राहिम आवाज नहीं सुन पाता तो क्या होता? इसहाक मर जाता। क्यों नहीं सुन पाता? क्योंकि उसका ध्यान कहीं और होता। ये मरने के बाद सारा का क्या होगा, इसको मैं मार दूंगा, इसके बाद मेरा क्या होगा, मैं 135 साल का हूं, क्या निर्वंश, क्या मेरा कोई उत्तराधिकारी नहीं होगा? अगर वो इन्हीं बातों को सोचता रहता तो वो सुन नहीं पाता आवाज। आमीन। वो आवाज नहीं सुन पाता और वो इसहाक को मार देता। Praise the Lord. परीक्षाओं में परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है, विपत्तियों में परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है। इसलिए विपत्तियों में अपने आप को मजबूत करिए और धन्यवाद देते रहिए। धन्यवाद मेरी नौकरी चली गई है, धन्यवाद, धन्यवाद ये धंधा नहीं चल रहा, कोई बात नहीं, अच्छा ही होगा। इसलिए रोमियो आठ का अट्ठाईस हमेशा याद करिए कि जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं उनके लिए हर बात अच्छाई ही उत्पन्न करती है। आमीन। हमेशा अपने आप को इस योग्य बना के रखिए कि परमेश्वर की मैं आवाज सुन सकूं। इब्राहिम से परमेश्वर ने कहा तू अपने बच्चे को बचा लेगा बशर्ते तू मेरी आवाज सुन। Praise the Lord. तेरे जीवन में आशीष आएगी बशर्ते तू मेरी आवाज सुन। आमीन। इसलिए कितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाएं, कितनी भी मुश्किलें आ जाएं, उसकी आवाज सुनने के लिए अपने कान खोल के रखिए। Praise the Lord. मैं उसकी आवाज सुन सकूं, मेरे पिता की आवाज। वो कभी भी मुझसे बात कर सकता है। हेलो, वो कभी भी मुझसे बात कर सकता है, वो कहीं से मुझसे बात कर सकता है, वो कैसे भी मेरे पास आ सकता है। आमीन। उसकी आवाज सुनना जरूरी है। कई बार ऐसा होता है कि हम परमेश्वर के वचन को नहीं समझ सकते हैं, नहीं समझ पाते हैं, और हम वो काम करते हैं जो परमेश्वर के विरुद्ध है।
हालेलुया। परमेश्वर ने आपको शुद्ध किया। कितने के विश्वास करते हैं परमेश्वर ने आपको शुद्ध किया? आमीन। तभी आप कभी ना कभी कुछ गलत बात होती है आपके मन से कि नहीं होती है? आपकी जबान से होती है कि नहीं होती है? Praise the Lord. हम शुद्ध हैं पूरी तरीके से। इसमें पहला यूहन्ना एक का नौ क्या पढ़ा, पढ़ो बेटा। पहला यूहन्ना एक का नौ, जल्दी पढ़ो बेटा।
यदि हम अपने पापों को मान ले तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है।
हाँ, आमीन। परमेश्वर ने आपको शुद्ध किया। हेलो, परमेश्वर अभी हमारे पिछले हमारा परसों सात भाई बहनों ने बपतिस्मा लिया। जोर से तालियां बजाइए। यानी कि आप सोचिए कि स्वर्ग में कितना आनंद होगा। सात खोई हुई आत्माएं परमेश्वर की में हो गई। Praise the Lord, hallelujah. तो परमेश्वर ने इनको शुद्ध किया पूरी तरीके से। Hallelujah, praise the Lord. आप लोग शुद्ध हैं, पवित्र हैं, परमेश्वर ने शुद्ध कर दिया आपको, संसार से निकालकर अपना बनाया और आपको शुद्ध कर दिया। Praise the Lord, hallelujah. लेकिन Bible क्या कहती है? इस इस शुद्धता के साथ, इस शुद्धता को आपको बना के रखना है। कैसे बना के रखना है? वो कहता है यदि तू पाप करे, दोबारा पढ़ो बेटा, जल्दी पढ़ो। यदि हम अपने पापों को मान लें, मान लें, मान लीजिए आपने पाप किया है, आप शुद्ध हैं, आप मसीह हैं, ये मसीहों के लिए।
यदि हम अपने पापों को मान ले,
अगर आप मसीह हैं और आपने पाप किया है और आपको लगता है कि मैंने किसी को धोखा दिया है, मैंने किसी का नुकसान किया है, मैंने अपने लालच को दिखाया, मैंने व्यभिचार किया है, कोई गलत भावना मेरे अंदर आई है, आप घुटने टेकिए, घुटने टेकिए, अपने आप को शुद्ध करिए। नहीं प्रभु मुझे माफ करिए, प्रभु मुझे, मुझसे गलती हुई है, मुझसे गलती हुई है, मैं मैं शरीर के लालच में आकर मैंने गलती की है, मैंने किसी को धोखा दिया, मैंने किसी का पैसा लिया है, मैंने किसी को हत्या की है, मैंने किसी को चोरी की है, जो भी आपके अंदर हुआ है प्लीज एक्सेप्ट करिए उसी समय, क्योंकि हमारा मकसद क्या है कि हम अपने आप को पवित्र रखें, मेरी पवित्रता कहीं ना जाए। जिस पवित्रता के साथ, जिस लहू के साथ यीशु मसीह ने मुझे शुद्ध किया है, वो पवित्रता मेरे अंदर हमेशा रहे। इसलिए अगर आपने पाप किया है तो आपको पता होगा, पता चलता है कि नहीं चलता है? पता चलता है कि नहीं चलता है? Praise the Lord. तो क्या कहता है कि यदि हम अपने पापों को मान लें तो वो हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य है। आपको दोबारा धर्मी बना देगा वो। लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि आज आपने पाप किया, माफी मांगी, फिर फिर दूसरा पाप किया, फिर वही कल पाप किया, फिर वही माफी मांगी, फिर आपने पाप किया। ऐसी बात नहीं है। देखिए मैं आपको बताऊं, कौन सी गलती आपको पाप में डालती है? गलती करना पाप नहीं है। हेलो, ध्यान दीजिए, गलती करना पाप नहीं है, गलती को सुधारना, आप सुधार नहीं रहे वो पाप है। गलती तो होती है, आपसे मिस्टेक हो सकती है, गलती करना पाप नहीं है, गलती को ना सुधारना पाप है। अगर अपनी गलती को आप सुधार नहीं रहे तो ये पाप है। आमीन। शैतान आपकी गलतियों को आपके अंदर लाता है, अरे नहीं तूने गलती कर दी, अब तो परमेश्वर के योग्य नहीं है ना। Bible कहती है माफी है, आपने गलती की है, सॉरी बोलिए, परमेश्वर मुझे माफ करिए। जिस भाई जिस बहन से की है उसको सॉरी बोलिए कि मेरे मन में आपके लिए लालच आया था और मैंने आपको धोखा दिया या मैंने आपको दुख दिया, मैं माफी चाहता हूं। प्लीज, आप छोटे नहीं होंगे। और हो सकता है उस मनुष्य के, उस बहन, उस भाई के नजरों में आपको लगता है आप छोटे हो जाएं, लेकिन आप परमेश्वर की निगाह में ऊंचे हो जाएंगे। आप परमेश्वर की निगाह में ऊंचे होंगे। हमको कहां रहना जाकर? परमेश्वर के पास। हेलो, हमारा घर कहां है? यीशु मसीह हमारा घर बनाने के लिए गया है। उसका वादा है कि मैं घर बनाने जा रहा हूं और आऊंगा तुम्हें लेने के लिए। इसलिए हमें अपने आप को उसके काबिल बना के रखना है। हेलो, तो ये जो था यरीहो का बरतिमाई, बरतिमाई अंधा, जैसे इसने कहा कि यीशु मसीह यहां से जा रहा, वो चिल्लाने लगा, हे दाऊद की संतान मुझ पर दया कर, हे दाऊद की संतान। वहां पर जो लोग थे, कभी-कभी क्या होता है, आपके यहाँ भीड़ ज्यादा हो जाती है। हमारे कलीसिया में परमेश्वर का आशीष है, सारी सीटें फुल हो जाती हैं। कल हमारे चर्च में और भाई आ जाएं तो हमारी बहनें देखने लगें, उस तरफ मत देखो, उस तरफ देखेंगे तो उठना पड़ेगा, उस तरफ नहीं, उधर नहीं, उधर नहीं। हालेलुया। ये ऐसे ही हुए थे, वो चिल्ला रहा है, वो कहता रुक जाओ, रुक जाओ, ओए आवाज मत कर, कम कम, धीरे धीरे बोलो। अरे आमीन, आपके घर में प्रभु आत्माओं को भेज रहा है। अगर हमें नीचे भी बैठना पड़े तो चलेगा। आमीन, मेरे प्रभु के घर में आत्माएं आए।
हालेलुया। और वो रुका नहीं, वो आदमी जान गया था यीशु को। उसने कहा अरे आगे वो हटो यार, मुझे यीशु से मिलना है। आज मुझे कोई नहीं रोक सकता यीशु से मिलने के लिए। आज मुझे कोई नहीं रोक सकता अपना आशीष पाने के लिए। ये सोचकर आए हैं? अगर ये सोच के आए तो अब मिलेगा आज। हालेलुया, आमीन। आज मैंने बरसात की परवाह नहीं की, आंधी की परवाह नहीं की, पैसे नहीं थे, आया हूं तो पैदल आया हूं। अरे आज मुझे कोई नहीं रोक सकता प्रभु से पाने के लिए। जिस दिन आप ये सोचकर मांगेंगे, जिस दिन आप ये सोचकर प्रभु के चरणों में आएंगे, अद्भुत आशीष आपके जीवन में आएगा। आमीन। अरे मैं किसके पास आया हूं? यीशु के पास। जैसे बरतिमाई ने मांगा, खुल के मांगी, और जैसे ही चेलों ने कहा कि वो तुझे बुला रहा है, हेलो, जैसे ही चेलों ने कहा, यहां पर लगा के रखो, वचन कौन सा है? मरकुस 10 का 46 से 43, 53 लगा के रखो। जैसे ही उन्होंने कहा कि वो तुझे बुला रहा है, प्रेज़ the Lord. क्या कहा अंधे ने? क्या किया उसने? अपने झोले को फेंका, अपनी चादर को फेंका, और हो सकता है उसके कटोरे में पैसा हो, उसने उस पैसे को फेंका। हेलो, परमेश्वर आपको बुला रहा है, यीशु आपको बुला रहा है। Praise the Lord. हो सकता है उसके पास लाठी हो जिसके सहारे से वो आता होगा, उसने उस सहारे को फेंका कि मेरे, मुझे कोई सहारे की जरूरत नहीं है, मुझे किस पैसे की जरूरत नहीं है, मुझे यीशु से मिलना है। मेरा सहारा यीशु है, मेरा भरोसा यीशु है। आमीन। क्या कहा कि एक बड़ी भीड़, हाँ, तो उसने उछल के, जैसे उसे पता लगा, पढ़िए वो वाला वचन पढ़िए, जैसे उसे पता लगा वो उछल के उठा,
वो अपना कपड़ा फेंक कर शीघ्र उठा और यीशु के पास आया।
हाँ, शीघ्र उठा, मैं तुरंत उठा, टाइम नहीं लगाया। हेलो, हम तैयार होने में टाइम लगाते हैं। ये मेरा बैग है, संभाल के रखना है, ये मेरा सामान है, संभाल के रखना। हम भूल जाते हैं आपको कौन बुला रहा है, परमेश्वर है। आमीन। ऐसा उत्साह होना चाहिए जैसे इस अंधे के अंदर था कि मुझे प्रभु ने बुलाया है। वो अंधा था, वो देख नहीं सकता था, उसने किसी को आवाज नहीं लगाई कि भैया कोई मुझे पकड़ो, मुझे यीशु के पास लेके जाओ। नहीं, प्रेज़ the Lord. मैं गिरूंगा, फड़ूंगा, लेकिन यीशु के पास पहुंचूंगा।
Praise the Lord. क्योंकि उसने पहचान लिया था, यही है जो मुझे जीवन दे सकता है, यही है जो मेरी जिंदगी को, मेरी आशीषों को पूरा कर सकता है, मेरी प्रार्थना को पूरा कर सकता है, और कोई नहीं है। उसे जान लिया था। क्या आप जानते हैं? क्या आप जानते हैं? आप यहां पर आए, आप जानते हैं कि यीशु ही है जो आपकी इच्छाओं को पूरा कर सकता है, आपको शांति दे सकता है, आपको आनंद दे सकता है। हालेलुया। अगर आप ये विश्वास करते हैं, जोर से तालियां बजाइए परमेश्वर के लिए। सिर्फ यीशु है और कोई नहीं है, सिर्फ यीशु है। हालेलुया, आमीन। जब भी आप यीशु के पास आए तो इस भिखारी की तरह मांगिए कि नहीं, मुझे आज लेकर ही जाना है। हालेलुया। मुझे आज परमेश्वर तक अपनी आवाज पहुंचानी है। इसलिए वो चिल्लाता है, दाऊद की संतान मुझ पे दया कर। Hallelujah, praise the Lord. और एक बात क्या करी उसने? सबसे बेस्ट मांगा। हालेलुया। एक तो मांगने का तरीका उसका क्या था बरतिमाई का, आपने जाना, और उसने सबसे बेस्ट मांगा, सबसे उत्तम मांगा। वो अंधा था, उसके पास हाथ थे, पैर थे, टांगे थी, सब कुछ था उसके पास, आंखें नहीं थी उसने। Praise the Lord, hallelujah, आमीन। क्या वचन पढ़िए अंत के दो पद।
यीशु ने उससे कहा, सॉरी, इस पर यीशु ने उससे कहा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं?
हम्म, हाँ,
अंधे ने उससे कहा, हे रब्बी, ये कि मैं देखने लगूं।
आमीन। परमेश्वर के पास आप जाएंगे, यीशु मसीह के पास जाएंगे, परमेश्वर पूछेगा आपको क्या चाहिए? हेलो, आपको क्या चाहिए? मैं आपको उत्साहित करना चाहता हूं, परमेश्वर के पास आते हैं, अपना उत्तम मांगिए, बेस्ट मांगिए। Praise the Lord. आप मांगते हैं आपकी नौकरी आपकी बेस्ट है? नहीं। आपका धंधा बेस्ट है? नहीं। आपके बच्चे बेस्ट हैं? नहीं। आपका राशन बेस्ट है? नहीं। उसे ये नहीं मांगा, उसे ये नहीं कहा कि मुझे सहारा, कोई सहारा देने के लिए दे दे, मुझे कोई रोटी दे दे, मुझे कहीं कोई पैसा दे दे प्रभु। जबकि एक बात बताऊं, एक अंधा भिखारी था, जैसे ही वो देखने लगा उसका भिखारी का जो धंधा बंद हो गया। उसको ये शक था कि उसको डर होगा ना कि जैसे दिन मैंने देखना शुरू कर दूंगा, लेकिन कहता है मैं यीशु के पास आया हूं, मैं क्या रोटी मांगू, मैं क्या पैसे मांगू, मैं कपड़े मांगू? Praise the Lord, आमीन। हम क्यों छोटी चीजें मांगते हैं?
जिसका कोई अस्तित्व नहीं है। हम क्यों नहीं समझते कि हम उस पिता परमेश्वर के चरणों में आए हैं जो कि आकाश और धरती का राजा है? हम क्यों नहीं याद करते हैं? हमें बेस्ट मांगना है। उस बरतिमाई ने अपना बेस्ट मांगा कि मुझे आंखें दे। Praise the Lord. परमेश्वर को अच्छा नहीं लगता। वो क्या कहता है? जो पहला चोर कह रहा था, कह रहे अगर तू मसीह है तो मुझे भी उतार और खुद भी बच जा। तो दूसरे चोर ने क्या कहा कि तू परमेश्वर से नहीं डरता। इसका मतलब परमेश्वर को अच्छा नहीं लगता जब आप अपनी रोटी के लिए रोते हैं। परमेश्वर को अच्छा नहीं लगता जब आप कपड़ों के लिए आंसू बहाकर परमेश्वर के सामने आते हैं। परमेश्वर को अच्छा नहीं लगता जब अपनी अपनी कार के लिए, अपने रोटी के लिए, अपने राशन के लिए आंसू बहाते हैं। क्योंकि परमेश्वर सोचता है कि जिन बच्चों को मैंने चर्च में बुलाया है, ये बच्चे जानते नहीं हैं क्या मुझे, मैं कौन हूं, मैं कौन हूं। मैंने अपने इकलौते पुत्र के द्वारा इनको पापों से शुद्ध कर दिया, अपनी आत्मा इनको दे दी। ये उस उद्धार को भूल रहे हैं, उस अनंत काल के जीवन को भूल रहे हैं। ये अभी भी संसार में सिमटे हुए हैं। Praise the Lord. क्या मांग रहे हैं? वो परमेश्वर है, उसने आपके लिए अपने इकलौते पुत्र को दे दिया। वो आपको सब कुछ दे सकता है, सब कुछ दे सकता है। आपको अपने मांगने पर विचार करना चाहिए कि मैं क्या मांग रहा हूं। अगर आपका आज भी मांगना आपकी रोटी है तो विचार करिए, आपके पास यीशु है, वो राजाओं का राजा है। अपना बेस्ट मांगिए। आपका बेस्ट क्या है पता है? कि यीशु मेरे अंदर मेरे विश्वास के सामर्थ्य को बढ़ा, मेरे अंदर विश्वास के सामर्थ्य को बढ़ा। शैतान जो मेरे अंदर अविश्वास रोज बोता है ताकि मैं उसको पहचान सकूं, परमेश्वर मेरे स्वभाव को पवित्र कर दे। Praise the Lord. मेरे अंदर कोई भी गलत घमंड, मेरे अंदर कोई भी स्वार्थ ना आए। मैं इस रोटी के लिए ना तड़पूं, मैं तुझे पाने के लिए तड़पूं। Praise the Lord.
अपना मांगना सही करिए, बेस्ट मांगिए। आज प्रार्थना करिए घर के जाकर कि मेरा बेस्ट क्या है जो मुझे परमेश्वर से और करीब लाएगा। मेरा बेस्ट क्या है जो मुझे परमेश्वर की पहचान के और करीब लेकर आएगा। और जिस दिन आप परमेश्वर की पहचान में आगे बढ़ेंगे, Bible में लिखा हुआ पहला को दूसरा पतरस एक का तीन कि ईश्वरीय स्वभाव, ईश्वरीय सामर्थ के द्वारा वो आपको जीवन और भक्ति से संबंधित सब कुछ देगा, सब कुछ देगा, वो आपको दे चुका है। अपना बेस्ट मांगिए, ये छोटी मोटी चीजें मत मांगिए, वो तो आपको यूँ ही देगा। आमीन। हेलो। और प्रार्थना करनी है कि मैं, जब आप यीशु के सामने प्रार्थना करनी चाहिए, झिझकिए मत, संदेह मत रखिए कि मेरी प्रार्थना सुनी जाएगी कि नहीं सुनी जाएगी। मैं यीशु से मांग रहा हूं, मैं परमेश्वर से मांग रहा हूं। हालेलुया। मैं आपके सच कह रहा हूं, हाथ जोड़ता हूं, उस परमेश्वर को पहचानने के लिए प्रार्थना करिए, उसकी पहचान में आगे बढ़ने के लिए प्रार्थना करिए। प्रार्थना का वक्त निकालिए, हर दो घंटे के बाद पंद्रह मिनट की प्रार्थना करिए, हर दो घंटे के बाद पंद्रह मिनट बैठिए प्रार्थना में, धन्यवाद दीजिए, मांगिए प्रभु से। अपनी प्रार्थना का जीवन रखिए। हर ऑफिस में काम करते हैं कोई बात नहीं, लंच एक घंटे का है, पंद्रह मिनट प्रार्थना के लिए निकालिए, निकालिए प्रार्थना के लिए। आप अंदरूनी मनुष्य तो आपका बढ़ता जाएगा, आप नहीं जानेंगे आपका कैसे जीवन बदल गया है। परमेश्वर का सामर्थ्य आपके जीवन में काम करने लगेगा अपने आप। आप नहीं जानते, आप नहीं जानते। Hallelujah, hallelujah. इसलिए जैसे आज मैंने बताया है, जिस तरह चोर ने पहचाना और क्या मांगा, वो उस स्थिति में था चोर, उसके पैरों से लहू बह रहा था, वो मांग सकता था कि प्लीज मेरे घाव भर दे, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मांग सकता था कि नहीं। वो जान चुका है इस जीवन की कोई वैल्यू नहीं है, बिना यीशु के ये जीवन शून्य है। अगर आपके साथ यीशु नहीं है तो आप कुछ भी नहीं है, अगर यीशु है तो आप परमेश्वर का सामर्थ लेके बैठे हैं।
मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। Praise the Lord. आज से अपना मांगना बदलिए, प्रभु आपको आशीष दे। हालेलुया। मैं प्रार्थना करता हूँ शारा बाबा का हिंदू शिकला जो Youtube से देख रहे हैं, परमेश्वर आशीष दीजिए इनको, बुद्धि दीजिए, ज्ञान दीजिए, समझ दीजिए, ताकि परमेश्वर तेरे मांगने को समझ सके। कैसे मांगना है, उस बरतिमाई अंधे की तरह मांगे, उसकी तरह अपना बेस्ट मांगे और परमेश्वर तुझे पहचाने। यीशु मसीह के नाम से मांगता हूँ, धन्यवाद। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की। आमीन। God bless you, God bless you.